नमस्कार प्रिये दर्शकु एक बार फिर आपका स्वागत है अमारी यूटूब चैनल प्राचिन ग्यान सच्चा ग्यान में प्रिये दर्शकु आज फिर नया वीडियो नई जानकारे लेके आजिर विये हैं दर्शकु आज की जो कहानी है आज का जो परसंग है एक सिव भक्त की कहानी है प्रिये दर्शकु आज की कहानी बड़ी मोटिवेसनल है बड़ी ग्यान वर्दक है इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको संपुन जानकारी हासिल हो दर्शकु जो लोग आदा अधूरा वीडियो देखकर और बीच में छोड़ देते हैं उन लोगों को सिर्फ आदी अधूरी जानकारी मालूम होती है और प्रिये दर्शकु आदा अधूरा जो ग्यान होता है हमेशा खतरनाक साबित होता है इसलिए वीडियो को पूरा देखा करे सास्त्रों में इस कहानी का जिकर आपको मिलेगा प्रिये दर्शकु सिवमा पुरान में भी इस कहानी का जिकर मिलता है इस कहानी के बारे में ऐसा लिखा गया है ऐसा कहा गया है कि जो मनुष्य से इस कहानी को ध्यान से सुनता है उसके घर से समस्थ प्रकार के विकार दूर हो जाते हैं उसके घर से समस्थ प्रकार की दुख पिड़ा दूर हो जाती है उसके घर से समस्थ प्रकार की गरिबी का नामो निसान मिठ जाता है प्रिदर्शकू जो नरे इस कहानी को ध्यान से सुनता है उस पर देवादी देव महादेव की असिम क्रिपा होती है दर्शकू आज की जो कहानी है एक सिव भक्त के कहानी है और ये कहानी बड़ी मोटिवेशनल है बड़ी ग्यानवर्थक है वीडियो सुरू करने से पहले जो लोग हम से नए जुड़े हैं वो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें बिल आइकन ओन करें अच्छे अच्छे कमेंट किया करें ताकि हराने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और प्रियदर्सको आप उसका फाइदा उठा सके शुरू करते हैं प्रियदर्सको आज की प्यारिसी कहानी ये प्यारा सा वीडियो प्रियदर्सको प्राचिनकाल समय की बात है एक सिकारी एक जंगल में सिकार करने के लिए जाता था प्रिदर्सको वो सिकारी रोज जंगल में सिकार करने के लिए जाता था एक दिन गंगोर बारिस होती है तबी वो सिकारी बारिस से छुपने के लिए इदर उदर जगे डूणने की कोशिज करता है प्रिदर्सको अंत में उस सिकारी को एक सिव मंदिर नजर आता है अबो सिकारी बारिस से चुपने के लिए सिव मंदर में प्रविस कर जाता है प्रिदर्सको अबो सिकारी जैसे सिव मंदर में प्रविस करता है तो वहाँ पे सिव लिंग को देखता है सिव लिंग को देखने के बाद वो सिकारी भगवान को प्रणाम करता है प्रिदर्शको पहले से ही वो सिखारी बहुत बड़ा सिव भक्त था सिव का नाम अपने मनी मन में गाता रहता था लेकिन प्रिदर्शको उसको सिव भक्ती का कोई भी ज्यान नहीं था पूजापाट का कोई ज्यान नहीं था क्योंकि वो एक आदिवासी अनपड़ गमार मनुष्य था इसलिए उसको पूजा पाट का पूजा पाट की विधी का कोई ग्यान नहीं था अब वो सिव मंदिर में प्रवेश कर जाता है जैसे उसको सिव लिंग दिखाए देता है तो प्रिय दर्श को सबसे पहले वो भोले नात को प्रणाम करता है उसके बाद अपने मन में एक विचार सोचने लगता है कि देवादी देव महादेव को ऐसा में क्या अर्पित करूँ मेरे पास कोई पूझा की सामगरी नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है जिसको मैं महादेव को अर्पीत कर सकूँ प्रेधर्सकू यही सोच कर वो सिकारी अपने मन में एक विचार लाता है, सोचने लगता है कि महादेव को चड़ाने के लिए मेरे पास और कोई सामगरी नहीं है मेरे पास कुछ जानवरों के गोस्त पड़े हुए है मेरे पास सिर्फ जानवरों का गोस्त है इसी को मैं महादेव को चड़ा देता हूँ प्रीदर्स को अबो सिकारी यही सोच कर महादेव के सिवलिंग पर गोस्थ ठड़ा देता है यानि मास्थ ठड़ा देता है और प्रिदर्श को और मंदिर में बैट करके ओमन में स्वहे का जाप करता है जब बारिस रुख जाती है बारिस थम जाती है उसके बाद वो सिकारी मंदिर से निकल कर अपने घर को आ जाता है प्रिदर्श को अब वो सिकारी रोज जंगल में सिकार के लिए जाता और सिकार करने के बाद रोज सिव मंदिर में आता और सिव लिंग पर मास चड़ाता प्रिदर्श को वो सिव मंदिर जंगल के बीच में था यानि सुन्सान जगे पे था उस सीव मंदिर की पुजा अरचना करने के लिए एक दूर गाउं से एक पंडित आया करता था वो पंडित भी कभी कभी आया करता था वो जब भी सीव मंदिर में आता तो पूरे सीव मंदिर की सफाई करता और सीव मंदिर को साप सुतरा करने के बाद सीव पुजा करके वो पंड देखकर पंडित को बड़ा दुख होता है प्रीदर्स को लेकिन उस दिन पंडित सोचने लगता है कि हो सकता है कोई जंगली जानवर इस मास को लाके सिवलिंग पे डाल गया हो। यही सोच कर वो पंडित मास को हटा देता है और गंगाजल से स्विलिंग को पवित्र करता है और फिर से पाठ बोजा करके अपने घर को चला जाता है प्रिदर्स को। अब दूसरे दिन वो सिकारी फिर से जंगल में आता है और फिर से सिवलिंग पर मास चड़ा देता है। इसी तरीके से काफी दिन निकल जाते हैं, जब जब वो पंडित शिव मंदिर में जाता और तब तब वो सिवलिंग पर मास को चड़ा उआ पाता। ये देख कर दिरे दिरे पंडित भी बड़ा दुखी हो जाता है और देवादी देव महादेव से कहने लगता है कि महादेव ये दुष्ट व्यक्ति कोन है जो आपके सिवलिंग पर रोज-रोज मास को चड़ा के जाता है और पंडित महादेव से कहता है कि प्रभू ये जो भी दुष्ट व्यक्ति है यदि आप उसको मेरे समक्स ले आओ तो उसको मैं जान से ही कतम कर दूँगा इतनी पापी मनुस्य को मंदिर में आने का भी धरम नहीं होता है प्रिदर्स को इतनी बात कहे कर बो पंडित महादेव को प्रणाम करके और अपने घर को लोट आता है अब जैसे दूसरी दिन का समय होता है दूसरे दिन वो सिकारी फिर से जंगल में सिकार करने के लिए जाता है और सिकार करने के बाद वापिस सिव मंदिर में आता है सिव मंदिर में आने के बाद वो सिकारी सिव लिंग पर फिर से मास चड़ा देता है प्रीदर्स को अब उस सिकारी को एक और इच्छा प्रकट होती है सिकारी अपने मन में सोचने लगता है कि लोग सिवलिंग पर पानी चड़ाते हैं मैं भी सिवलिंग पर पानी चड़ाऊं मैं भी सिवलिंग पर पानी चड़ाना चाहता हूं लेकिन पानी लाने के लिए उसके पास में कोई पातर नहीं था प्रेदर्स को कोई पातर नहीं होने के कारण अब वो सिकारी पास में भरे पानी में जाता है और पानी अपने मुह में लेता है और मुह में पानी लेकर वापिस सिवलिंग पे जाता है अपने मुखा जूटा पानी सिव लिंग पे चड़ा देता है प्रिदर्सको इसी तरीके से वो बारी-बारी से अपने मुख में पानी लेके आता और सिव लिंग पे चड़ा देता प्रिदर्सको अब पूरे सिव मंदिर में गंदगी हो जाती है मास के इदर उदर टुकडे पढ़ जाते हैं और पूरे सीव मंदिर में गंदगी हो जाती है अब जैसी वो पंडित दूसरे दिन सीव मंदिर में आता है तो वो मंदिर के हाला देख कर पंडित चौक जाता है पंडित सोचने लगता है कि ऐसा कौन दुष्ट व्यक्ती है जो पूरे मंदिर में इतनी बयानक गंदगी कर गया है क्योकि चारो तरफ इदर उदर मास के टुकडे पढ़े हुए थे और पूरे मंदिर के प्रागण में जूटा पानी पढ़ा हुआ था इदर उदर मक्हिया मिनमना रही थी प्रेदर्सकूप अब वो पंडित सबसे पहले मंदिर की सफाई करता है मंदिर की सफाई करने के बाद देवादी देव महादेव से प्राथना करता है और कहता है कि प्रभू ये दुष्ट व्यक्ती ऐसा कोन सा है जो आपके रहते हुई आपके ही सीवलिंग पर मास चड़ाता है और जूटा पानी इदर उदर चड़ाता है अब वो पंडित महादेव से कहता है कि महादेव आपको कसम है ये जो भी दुष्ट व्यक्ती है उसको मेरे समक्स लेके आओ उसी समय उसकी गर्दन दर से अलग कर दूँगा इतनी बात वो पंडित महादेव से कहता है प्रीदर्स को जब पंडित इतनी बात महादेव से कहता है सिवलिंग से अवाज आती है सिवलिंग से अवाज आती है महादेव कहते हैं कि पंडित तुम्हारी तरह मेरा ये भी परमभक्त है और मेरा जोबी भक्त अपनी सर्दा से मुझे जोबी अरपित करता है उसको में सर्दा पूरुप ग्रहन करता हूँ तब पंडित महादेव से कहता है कि प्रभू ये तुमारा ऐसा कौन सा विचित्र भक्त है जो आप पर गोश चड़ाता है मास चड़ाता है और अपने मुख का जूटा पानी आप पे चड़ाता है तब महादेव तब सिवलिंग से फिर से अवाज आती है महादेव कहते हैं कि पंडित यदि तुम मेरे इस भक्त को देखना चाहते हो तो मंदिर के प्रागण से बहार निकलो और बहार किसी जाड़ी में चुपके बैड़ जाओ जब मेरा भक्त जब मेरा ये विचित्र भक्त मंदिर में आएगा तब इसको आप देख सकते हो प्रीदर्सकू अब वो पंडित मंदिर से बहार निकल जाता है और जाड़ीों में चुपके बैड़ जाता है प्रीदर्सकू अब जैसे वो सिकारी मंदिर में आता है आते ही प्रीदर्सकू अब जैसे वो सिकारी जंगल से सिकार करने के बाद सिव मंदिर में प्रवेश करता है अब जैसे उस सिकारी की नजर सिवलिंग पे जाती है तो वो देखता है सिवलिंग पर बनी महादेव की एक आँख से खुन निकल रहा था प्रिदर्सकू ये देखकर वो सिकारी बड़ा चिंतित होता है और अपने मन में सोचने लगता है कि जरूर मेरे प्रबु की आँख खराब हो गई है और मेरे प्रबु की आँख से खुन निकल रहा है ऐसा विचार अपने मन मिला कर अब वो सिकारी अपने थेले से चुरी निकालता है और चुरी निकाल कर अपनी एक आँख निकाल लेता है खुद की आँख निकाल कर महादेव को अर्पित कर देता है प्रिदर्सकु इस सारी गटना को वो पंडित जाडियों से देख रहा था जब वो सिकारी महादेव को अपनी एक आँख अर्पित कर देता है प्रिदर्सकु तब भी महादेव की दूसरी आँख से खुन निकलना शुरू हो जाता है जब वो सिकारी महादेव की दूसरी आँख को देखता है तो उसमें से भी खुन निकलना शुरू हो जाता है तब वो सिकारी अपने मन में विचार करता है कि क्योंने मैं मेरे प्रभू को मेरी दूसरी आख भी अरपित कर दू यही सोच कर वो सिकारी फिर से छुरी हाथ में उठाता है और फिर से अपने मन में एक खयाल आता है सोचने लगता है कि यदि मैं महादेव को मेरी दूसरी आख भी अरपित कर दूँगा तो मेरे प्रबु को मैं देखूंगा कैसे, मुझे पता कैसे लगेगा कि मेरे प्रबु है कहां और कैसे हैं, लेकिन फिर भी सोचने लगता है कि मेरे प्रबु की आँख खराब हो गई है, इसलिए मैं मेरे दूसरी आँख भी महादेव को अरपेत कर देता हूँ यही सोचकर वो सिकारी जैसे ही अपनी दूसरी आँख निकालना सुरू करते हैं तो प्रीदर्श को महादेव उस सिकारी के सामने प्रकट होते हैं और अपनी भक्त को महादेव दर्शन देते हैं प्रिय दर्श को इस सारी गटना को वो पंडित जाडियों से छुप कर दे कर रहा था। प्रिय दर्श को तब वो पंडित जाडियों से निकल कर महादेव के चर्णों में पढ़ जाता है। पंडित महादेव से कहने लगता है कि प्रबू मैं इतने वर्शों से सर्दा पूरुक आपकी भक्ति कर रहा हूँ लेकिन आपने आज तक मुझे दर्शन नहीं दिये। और आपका ये परम भक्त सिकारी इसको कुछी दिनों में आपने दर्शन भी दे दिये। ये सिकारी की भक्ती दन्य है और आप भी प्रबू दन्य है। प्रीदर्शको तब महादेव इस सिकारी को वरदान देता है। महादेव कहते हैं मेरे प्री भक्त अब मैं तुम्हें एक वरदान देता हूँ। प्रिदर्शको उसके बाद उस सिकारी को लोग करना पा नेनार के नाम से जानते हैं और प्रिदर्शको उस सिकारी का कहीं कहीं मंदिर भी बना हुआ है दिवादी देव महादेव का प्रमभक्त के नाम से इस नेनार सिकारी को जाना जाता है प्रिदर्शको ये कहानी ये कहता एक सत्य गठना परादारित है इस कहानी के बारे में इस कथा के बारे में एसा कहा जाता है कि जो मनुष से इस कहानी को धान से सुनता है प्रिदर्शकु देवादी देव महादेव की उस व्यक्ति पर असिम किरपा होती है और उस व्यक्ति के जीवन से समस्त प्रकार के मही होता है प्रिय दर्श को हम उमेद करते हैं कि आज की चोटी सी श्रीव भक्त की एक कहानी आप लोगों को बेहद पसंदाई होगी और इस कहानी से आप ढेर सारी प्रेनाय लेगे प्रिय दर्शको देवाधि देव महादेव इतने भूले हैं कि अपने भक्त के अरिच्छा को पूर्ण करते हैं यदि कोई भी बनदा महादेव को अपनी पूर्ण निष्टा से यदि कुछ भी अरपीत करता है तो महादेव उसको सहज सुविकार कर लेते हैं और अपने भक्त के संपूर इच्छाओं को पूरी करते हैं प्रिदर्श को ये कहानिया समापत होती है मिलते हैं आने वाले नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना खयाल रखे जी नमस्कार धन्यवाद